indian idol season 12 के कंटेस्टेंट शानमुख प्रिया और मोहम्मद दानिश के बारे में क्या कहना है शो के ही जज मनोज मुंतशिर का और क्या कहा है उन्होंने इन दोनों के लिए, चलिए आपको बताते हैं। नमस्कार, आप देख रहे हैं Bollywood Spy. जैसा कि आप जानते हैं कि indian idol अलग-अलग वजहों से सुर्खियों में बना हुआ है। कभी हमने देखा कि अमित कुमार जी के शो में आने के बाद एक कंट्रोवर्शियल स्टेटमेंट देने से काफ़ी और कंट्रोवर्सी हो जाती है, जिसके बाद aditya narayan भी कुछ कहते हैं। अब वहीं कुछ दिनों पहले देखने को मिला और अभी हाल ही में भी देखने को मिल रहा है सोशल मीडिया पर कि शो की कंटेस्टेंट शनमुख प्रिया और मोहम्मद दानिश पर भी जनता काफ़ी सवाल उठा रही है सोशल मीडिया पर। जहां एक तरफ शनमुख प्रिया पर इल्ज़ाम लगाया जाता है कि वो एक ही तरीके की योडलिंग करती हुई नजर आती हैं गानों में, वहीं मोहम्मद दानिश के लिए भी सोशल मीडिया पर काफ़ी सारी बातें की गई हैं। अब इसी के बारे में बात की गई मनोज मुंतशिर से, जो कि फिलहाल indian idol season 12 के जज के तौर पर नजर आ रहे हैं। तो उन्होंने कहा कि शनमुख प्रिया मेरी फेवरेट सिंगर है और जब उन्होंने पहली बार जय हो मेरे सामने गाया था तभी से मैं उनका फैन हूं और उनका जो एक अलग तरीका है गाने का, वो गाने को उनका एक अलग स्टाइल, एक अलग फ्लेवर दे देता है। तो अगर ये कोई नई चीज़ है तो हमें इसको अप्रिशिएट करना चाहिए। हालांकि उन्होंने ये भी कहा कि हर गाने में योडलिंग काम नहीं आती है, स्पेशली अगर किसी गाने में सैड इमोशंस हैं तो वहाँ योडलिंग गाने को ख़राब कर देगा। उन्होंने कहा कि आप ठीक कहते हैं और मैं भी शनमुख प्रिया से बात करूंगा और उनको सुनना चाहिए कि जनता से क्या फीडबैक उनको मिल रहा है, क्योंकि वो जनता के लिए ही परफॉर्म करती हैं। वहीं जब मोहम्मद दानिश की बात हुई तो मोहम्मद दानिश के लिए भी उन्होंने कहा कि इनके लिए भी एक ही बात कहूंगा कि अगर जनता इनको फीडबैक दे रही है, लोग इनको फीडबैक दे रहे हैं, तो इनको उन फीडबैक्स पर ध्यान देना चाहिए। तो भाई शो के जज मनोज मुंतशिर ने ही दोनों को ये सलाह दी है कि इनको फीडबैक्स पर काम करना चाहिए। आपका क्या कहना है इस पूरी कहानी पर, जरा कमेंट सेक्शन में बताइएगा। अभी के लिए इतना ही, देखते रहिए Bollywood Spy.